स्वागत है आपका hindi mast movies चैनल पर। तो हैलोवीन का सीज़न अक्टूबर एंड में आने वाला है, इसलिए नेटफ्लिक्स ने अपनी लेटेस्ट मारकाट हॉरर स्लैशर साइको किलर की movie there's someone inside your house को रिलीज़ कर दिया है। तो एज यूजुअल वीडियो के अंत में मैं आपको मूवी के रिलेटेड एक इंटरेस्टिंग फैक्ट भी बताऊंगी। उससे पहले अगर आप चैनल को नए हैं तो प्लीज़ हमें लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। तो चलिए इस मारकाट की मूवी का एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। मूवी के स्टार्टिंग में एक स्कूल के रग्बी प्लेयर को दिखाया जाता है जो अपने दोस्त से रात को होने वाली पार्टी के बारे में बात कर रहा है और देखता है कि उसके पेरेंट्स घर पर नहीं हैं और वो घर पर अकेला है। सुबह रग्बी मैच रहने के कारण वो फ़ोन में अलार्म सेट करके जल्दी से सो जाता है, पर सुबह मोबाइल के अलार्म के जगह अंडे के शेप वाला अलार्म बजता है। यह देखकर उसे कुछ डाउट आता है कि किसने उसके मोबाइल के जगह ये अलार्म रखा है, पर मैच को लेट जा नहीं सकता, तो वो जल्दी से तैयार होकर मैच के लिए निकलता है, पर देखता है कि घर का दरवाज़ा ऑलरेडी खुला है और उसकी कार भी गायब है। वो भाग के घर के अंदर वापस आ जाता है और देखता है कि पूरे घर में उसके कुछ फ़ोटोज़ लगाए हुए हैं, जिसमें हमें दिखता है कि इसने किसी आदमी को पार्टी के दौरान बहुत बुरी तरह से मारा था क्योंकि वो दूसरा लड़का गे था। वो देखता है कि उसका पूरा क्लोजेट इस इंसिडेंट के फ़ोटोज़ से भर गया है। वो बहुत डर जाता है कि उसका सीक्रेट कैसे बाहर आ गया और समझ जाता है कि घर के अंदर कोई घुसा पड़ा है। पर तभी अचानक से नीचे से चाकू आती है और उसके पैर को काट कर नीचे गिराया जाता है। वो देखता है कि मर्डरर उसी के चेहरे का मास्क पहना हुआ है और वो मर्डरर उसे मार देता है। दूसरी ओर रग्बी मैच में बैठे पूरे ऑडियंस को उसके मारपीट का वीडियो सेंड कर देता है। सबको उस लड़के की असलियत पता चल जाती है कि उसने एक लड़के को गे होने के कारण बहुत बुरी तरह से मारा था। मीडिया में ये न्यूज़ फैल जाता है और अगले दिन स्कूल में सब उस लड़के जिसका नाम कैलब है उसे अजीब से देखते रहते हैं क्योंकि वो गे है। पर मूवी की मेन लीड मकानी उसे अपने गैंग के साथ बैठकर लंच करने को बोलती है। इसी दौरान कैंटीन में एक लड़की कैटी आकर ये बोलती है कि हम सबको एक दूसरे के खिलाफ टॉलरेंट रहना चाहिए जिससे ये मर्डर्स रुक सके, और साथ ही बोलती है कि हमें कैलब जैसे गे लोग और डाबी जैसे जेंडर चेंज किए हुए लोग से भी दोस्ती से रहना चाहिए। ये सुनकर कैलब और डाबी को बहुत ऑकवर्ड फील होता है। इन सब के बीच ये दिखाया जाता है कि एक लड़का ऑली मकानी के गैंग को घूर रहा है, बहुत नोटिस कर रहा है। स्कूल से बाहर आने पर मकानी और उसकी गैंग देखती है कि उनके दोस्त जैक के कार पर पूरे स्कूल के बच्चे मिलकर उसकी फैमिली नेम को कुछ गाली देते हुए पेन से कुछ लिखते हैं।
सब दोस्त पूछने पर जैक बोलता है कि उसके डैड एक अमीर बिजनेसमैन है, वो सबकी प्रॉपर्टी को चीप से ख़रीद कर बाद में हाई प्राइस पर बेचता है, इसलिए स्कूल के सभी बच्चे उसे हेट करते हैं। वो सारे दोस्त मिलकर जैक के कार के अंदर में चिल करते हैं और वहां से निकलने वाले ही होते हैं कि ऑली सामने से आ जाता है और सबको मिडिल फिंगर दिखाकर चले जाता है। मकानी के दोस्त बोलते हैं कि ऑली को बचपन से ही कुछ मेंटल इश्यूज है। कहानी आगे बढ़ती है और अगले दिन कैटी चर्च में उस रग्बी प्लेयर की फ्यूनरल की तैयारी करती है और वो देखती है कि किसी ने रग्बी प्लेयर का वीडियो निकालकर कैटी का एक ब्लैक पीपल के ऊपर हेट स्पीच वाला पॉडकास्ट प्ले कर दिया है। कैटी डर जाती है क्योंकि वो हेट स्पीच वाला पॉडकास्ट एक सीक्रेट था और समझ जाती है कि चर्च में कोई और भी है। पीछे मुड़ के देखने पर वहाँ वो मर्डरर खड़ा रहता है और वो कैटी का फेस मास्क पहना हुआ है। कैटी अपनी जान बचाने के लिए भागती है पर चर्च के सारे डोर्स क्लोज रहते हैं तो वो एक छोटे से रूम में छुप जाती है, पर वो मर्डरर उसकी चाकू कैटी के मुंह में घुसाकर मार देता है। चर्च के डोर्स लॉक रहने के कारण बहुत लोग चर्च के बाहर खड़े रहते हैं। चर्च के फादर आकर दरवाजे ओपन करने पर देखते हैं कि कैटी को मारकर उसकी बॉडी को लटकाया गया है। ये न्यूज़ भी मीडिया में आ जाती है और सब जगह खौफ का माहौल रहता है। मकानी अकेले अपने रूम में बैठे-बैठे खुद का नाम गूगल करती है, पर वहाँ मकानी की फ्लैशबैक का झलक दिखाया जाता है जहाँ मकानी के हाथ में हथकड़ी है। मूवी आगे बढ़ती है और दूसरे दिन कैटी के क्लास के सारे बच्चों को पुलिस स्टेशन इंक्वायरी करने के लिए एक-एक करके सबको बुलाया जा रहा है। मकानी के दोस्त जैक की इंक्वायरी की बारी आती है, पर उसे अमीर डैड लॉयर के साथ आकर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स बताते हुए जैक को इंक्वायरी से रोक लेते हैं। दिखाया जाता है कि लास्ट में सिर्फ मकानी और ऑली ही इंक्वायरी के लिए बचे हुए हैं और इंक्वायरी के बाद मकानी ऑली को अपने घर ड्रॉप करने को बोलती है, जिससे हमें ये पता चलता है कि मकानी और ऑली एक सीक्रेट रिलेशनशिप मेंटेन कर रहा है। तभी सभी क्लासमेट्स को एक मैसेज आता है कि जैक उस रात अपने बंगलों में एक सीक्रेट पार्टी होस्ट कर रहा है। मकानी जैक के बंगलों पहुंचने पर जैक सबके सामने ये बोलता है कि उसके डैड दो दिन के लिए दूसरे सिटी गए हुए हैं, इसलिए उसने ये सीक्रेट पार्टी की अरेंजमेंट्स की है। जैक बोलता है कि मर्डरर बस उन्हीं लोगों को मार रहा है जिसका कोई डार्क सीक्रेट हो, तो क्यों ना हम सभी लोग एक दूसरे को अपने डार्क सीक्रेट्स बोल दे ताकि वो सेफ रह सके। ये सुनकर सब एक दूसरे को अपने सीक्रेट्स बताना शुरू करते हैं, जैसे कि मकानी की एक दोस्त को नासा का जॉब अपॉर्चुनिटी मिली है और ऐसे पार्टी शुरू हो जाती है। सब एंजॉय कर रहे होते हैं कि तभी मकानी का एक दोस्त रॉड्रिगो बाथरूम से बाहर आने पर देखता है कि उसके सारे टैबलेट जमीन पर गिरे हुए हैं। अचानक से लाइट्स ऑफ हो जाते हैं और पार्टी में रहे हर आदमी को एक वीडियो मैसेज आता है जिसमें दिखाया जाता है कि रॉड्रिगो कुछ टैबलेट्स खा रहा है। इसका मतलब यह है कि रॉड्रिगो का एक सीक्रेट है।
उसे कुछ बीमारी है पर वो किसी को अपना सीक्रेट शेयर नहीं किया, जिससे मर्डर रॉड्रिगो का फेस मास्क पहनकर पार्टी में आता है और उसे अंधेरे में देखकर पार्टी में सभी लोग घबराकर भागने लगते हैं। पर मर्डर रॉड्रिगो का पीछा करते करते घर के बाहर रहे एक फाउंटेन के पास रॉड्रिगो को तसर से शॉक देने के बाद मुंह में उसके सारे टैबलेट्स डालकर उसका गला काटकर मार देता है। इस वजह से टाउन में कर्फ्यू लग जाता है और स्कूल्स तीन महीने के लिए बंद कर देते हैं। यहाँ तक सब ठीक रहता है, पर स्कूल्स रीओपन होने के बाद सभी लोग ओली को मर्डरर बुला रहे होते हैं क्योंकि वो हमेशा अकेला अकेला रहता है। और मकानी की दोस्त बोलती है कि ओली का बड़ा भाई पुलिस में है, तो पुलिस को भी सबसे मेडिकल रिकॉर्ड्स, क्रिमिनल रिकॉर्ड्स की एक्सेस रहती है। इसके कारण ओली को रॉड्रिगो के हेल्थ इशू का सीक्रेट पता चला। ऊपर से तैसर इलेक्ट्रिक गन तो सिर्फ पुलिस वालों के पास रहती है, इससे ये कंफर्म हुआ कि ओली ने रॉड्रिगो को मार दिया है। मकानी इस बात से सहमत नहीं होती और उन दोनों के बीच लड़ाई हो जाती है और मकानी घर चली जाती है। ओली को पता चल जाता है कि मकानी उदास है, तो वो उससे मिलने मकानी के घर आ जाकर उससे एक लॉन्ग ड्राइव के लिए ले जाता है और एक सुमसाम जगह ले जाकर रिलैक्स करते हैं। इतने में ओली को एक फ़ोन कॉल आता है और मकानी कार में वापस बैठ जाती है। वहाँ उसे वो तैसेर दिखाई देता है तो समझ जाती है कि ओली ने ही उसके दोस्त रॉड्रिगो को तैसर से शॉक देकर मार दिया था। कॉल के बाद मकानी को ओली बोलता है कि उसके पेरेंट्स बचपन में ही कार एक्सीडेंट में मारे गए थे, बट वो लकीली बच गया। लेकिन लोगों की तो आदत ही है कि किसी ना किसी को तो ब्लेम करना है, तो वो मुझे बोलते हैं कि मैं साइको हूँ, मुझे मेंटल इश्यूज है, इसलिए मैं हमेशा अकेला रहता हूँ और घर पर भी सिर्फ मैं और मेरे बड़े भाई रहते हैं जो एक पुलिस ऑफिसर है। और बोलता है कि यही मेरा सीक्रेट है, जैसे तुम्हारा एक सीक्रेट है मखानी। ये सुनकर मकानी बहुत ऑफेंड हो जाती है और ओली पर चिल्लाती है कि उसने अपने भाई की मदद से बैकग्राउंड चेक करके उसके डिटेल्स भी जान गया और वो कार से जल्दी निकल जाती है ताकि ओली उस पर भी हमला ना करे। घर पहुंचने पर मकानी देखती है कि वो अकेली है और उसकी दादी रेगुलर चेकअप के लिए हॉस्पिटल गई है। मकानी अपनी सुरक्षा के लिए सारे दरवाजे बंद करके अपने बेड के पास कुछ चाकू रख के सो जाती है। थोड़ी देर बाद उसकी आंख खुलती है तो वो नोटिस करती है कि उसके बेड के पास वाले चाकू गायब है और ना ही किचन में कुछ चाकू है। वो जल्दी से मोबाइल लेकर अपने दोस्त को कॉल करती है और कॉल रिंग होते रहता है। उसे दूसरे रूम से कुछ आवाज़ आती है। देखने पर वो पूरा रूम किसी जली हुई लड़की के फोटो से भरा पड़ा है। मकानी शॉक हो जाती है और उसके हाथ पैर काम नहीं करते हैं। इतने में विंडो से मर्डरर मकानी का मास्क पहने हुए दिखाई देता है। वो मकानी को टेसर गन से शॉक देकर नीचे गिरा देता है और वो मकानी के ऊपर पेट्रोल डालता है ताकि उसे उसके सीक्रेट में जली हुई लड़की के तरह जलाकर मार सके।
पर उतने में वहाँ एक कार आने की आवाज़ आती है। मर्डर का ध्यान कुछ सेकंड्स के लिए भटक जाता है और मकानी मौके का फायदा उठाकर मर्डर को ढकेल देती है, जिससे उसका मास्क निकल जाता है। तभी मकानी की दोस्त एलेक्स वहां पे आ जाती है और इससे पहले वो मर्डरर को देख सके वो मर्डरर वहां से भाग निकलता है। अगले सीन में दिखाया जाता है कि मकानी हॉस्पिटल में है और उसकी दादी और सारे फ्रेंड्स उसके आसपास है। वो मकानी को बोलते हैं कि तुम अब सेफ हो क्योंकि पुलिस ने ओली को घर से भागते हुए पकड़ लिया। तो मखानी उसके फ्रेंड्स को अपना सीक्रेट बताती है। लास्ट ईयर एक ट्रिप के दौरान मखानी के सीनियर्स ने मखानी और उसकी क्लासमेट्स को रस्सी से बांधकर रैक कर रहे थे, ज़बरदस्ती अल्कोहल पिला रहे थे और कच्चा मांस खिला रहे थे। और कुछ देर बाद अपने आप को बचाने के लिए उसने एक्सीडेंटली एक लड़की को धक्का दे दिया, जिससे वो लड़की आग में गिर गई और उसका पूरा चेहरा जल गया। इसी की वजह से वो जेल भी गई थी और नई ज़िंदगी शुरू करने के लिए अपनी दादी के पास आ गई थी। उसके फ्रेंड्स मकानी को समझाते हैं कि इसमें उसका कोई दोष नहीं है और उसे बिना जज किए एक्सेप्ट कर लेते हैं। कहानी एक महीने आगे बढ़ती है और दिखाया जाता है कि जैक के पिता पूरे टाउन को अपने कॉर्नफील्ड में एक बड़ी पार्टी दे रहे हैं और वो मीडिया से बोलते हैं कि उन्होंने एडिशनल प्राइवेट सिक्योरिटी भी रखी है ताकि सभी सेफ रहे। मखानी स्कूल में अपने फ्रेंड्स का वेट कर रही होती है और स्कूल बस भी चली जाती है और वहाँ वो अकेली रहती है। इतने में वो देखती है कि ओली अपनी कार लेकर उसकी तरफ आ रहा है। मकानी भागते हुए स्कूल के अंदर जाती है और वहाँ उसका दोस्त कैलब को देखकर थोड़ी हिम्मत आती है, पर अचानक से दिखाया जाता है कि कैलब को किसी ने पीछे से चाकू से वार किया और वो कोई नहीं बल्कि मर्डरर है जो कैलब का फेस मास्क पहना हुआ है। मकानी शॉक में रहती है और मर्डरर तुरंत वो चाकू मकानी के हाथ में रख के भाग जाता है। इतने में पीछे से ओली और मकानी के दोस्त आ जाते हैं। इससे सबको ये कंफर्म हो जाता है कि ओली मर्डर नहीं है बल्कि वो इनोसेंट है। ओली जल्दी से पुलिस और हॉस्पिटल को कॉल करता है। इतने में मकानी दीवार पर रहे पार्टी का पोस्टर और जैक के फैमिली नेम को देखकर समझ जाती है कि मर्डर अब वो पार्टी को जाएगा ताकि उसे एक साथ ही उसके सारे क्लासमेट्स को मार सके। मकानी ओली और अपने दोस्तों के साथ उस कॉर्नफील्ड की तरफ निकल पड़ती है। रास्ते में ओली बोलता है कि उस रात को वो कार लेकर मकानी के घर आया था, पर एलेक्स को देखकर वहां से वो जल्दी से वापस जा रहा था ताकि उसका मकानी के साथ रहे सीक्रेट रिलेशनशिप का किसी को पता ना चल सके। इसके बाद मकानी जैक को मर्डर के प्लान के बारे में वार्न करने के लिए कॉल करती रहती है, पर उसका नंबर not reachable आता है। दूसरी ओर मर्डर कॉर्नफील्ड के अंदर एक सर्किल बनाकर पेट्रोल डाल के आग लगा देता है ताकि उस सर्किल से कोई बाहर ना जाए और सभी लोग मर जाए। मकानी आग को देखकर कार को और फास्ट चलाती है। इतने में मकानी को जैक का कॉल आता है और वो बोलता है कि कॉर्नफील्ड में आग लग गई है और उस आग के अंदर उसके डैड है। जैक बोलता है कि वो फील्ड के अंदर जा रहा है ताकि वो अपने डैड को बचा सके।
ऑली और मकानी सबको बचाने और मर्डर को पकड़ने के लिए डिसाइड कर लेते हैं। सीधा कार को फील्ड के अंदर ले जाते हैं ताकि कार के अंदर आने की वजह से लोगों को आग लगी हुई फील्ड से बाहर निकलने का रास्ता मिल जाए। कार में टोटल चार लोग रहते हैं, मकानी, ऑली और उसके दो दोस्त। तो मकानी अपने दो फ्रेंड्स को लोगों को बाहर ले जाने के लिए बोलती है और ख़ुद ऑली के साथ मर्डर को ढूंढने के लिए अंदर जाती है। अब आता है क्लाइमैक्स वाला ज़बरदस्त ट्विस्ट। मर्डर जैक के डैड का मास्क पहना हुआ है और वो जैक के डैड को मारने ही वाला होता है कि तभी मकानी और ऑली वहाँ पे पहुँच जाते हैं। इन दोनों को देखकर मर्डर तुरंत से जैक के डैड को सर में तलवार घुसाकर मार देता है। मकानी और ऑली शॉक हो जाते हैं और उसे बड़ा शौक तो तब लगता है जब वो मर्डर अपना मास्क निकालता है। वो मर्डर और कोई नहीं बल्कि उनका दोस्त जैक ही है और उसने अपने डैड को खुद मारा था। मकानी चिल्लाकर पूछने के बाद जैक बोलता है कि उसके डैड उसे एक फेल्यूर समझते हैं और हमेशा चिल्लाते थे, कभी उसे अपनी ज़िंदगी जीने नहीं देते हैं, इसलिए उसने अपने डैड को भी मार दिया। इतने में ऑली अपने पॉकेट से टेजर गन निकालकर जैक की तरफ निशाना लगाता है और वो घबराहट में उसका फ्रंट कवर निकालना भूल जाता है, जिससे वो टेजर गन चलती नहीं और जैक ऑली के पेट में तलवार चुभा देता है। और जैक मकानी से बोलता है कि उसने हमेशा लोगों का अच्छा सोचा, पर हमेशा लोग तो उसके सामने अच्छे थे पर पीठ पीछे उसे गाली देते थे, उसके फैमिली को बुरा भला बोलते हैं। क्या उसके डैड अमीर रहना उसकी गलती है? मतलब हर आदमी एक झूठा मास्क पहना हुआ है और उनकी असलियत कुछ और ही है, इसलिए वो उनके चेहरे का मास्क पहनकर उनको मार देता था। ये बोलकर वो मकानी को मारने वाला ही था कि तभी पीछे से ऑली टेजर गन से जैक को इलेक्ट्रिक शॉक देता है, जिससे जैक नीचे गिर जाता है और मकानी सेल्फ डिफेंस के लिए जैक को चाकू से मार देती है। मूवी के हैप्पी एंडिंग में दिखाया जाता है कि मकानी और ऑली अपने रिलेशनशिप को पब्लिक कर दिए हैं और दोनों की अब सगाई हो चुकी है और मकानी का ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो चुका है। मूवी यहीं पर ख़त्म होती है और अब है मूवी के रिलेटेड एक इंटरेस्टिंग फैक्ट की बारी। ये मूवी स्टेफनी पर्किंस की एक बेस्ट सेलिंग नॉवल पर आधारित है और जल्द ही हमें इस ऑथर से दूसरे नॉवेल्स पर मूवी देखने को मिल सकती है। तब तक के लिए take care and stay safe.